कार माइलेज कितना देती है सिटी में पहले बताओ।
बारह से पंद्रह के बीच।
बारह से पंद्रह।
हाईवे पे अस्सी की स्पीड में चलोगे तो उन्नीस भी पहुंच जाएगा, बट अस्सी की स्पीड में कौन चलता है, तो हाईवे पे वो मान लो सत्रह अठारह, खींच खींच के उन्नीस।
से मैंने सुना है कि ये गाड़ी में अब की बार फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग आ सकती है, तो लगता है आ सकती है?
अच्छा हम्म, नहीं भाई ऐसा तो कुछ नहीं लगता, वही creta वाले प्लेटफॉर्म पे फील होती है। लेकिन हाँ थोड़ा सा डोर वगैरह बिल्ड अगर थोड़ी सी कंपैरिजन करा जाए पुराने creta से, थोड़ा बिल्ड लगती है पीछे से, ऐसा लगता है कि यार गाड़ी कहीं ना कहीं अनकम्प्लीट है।
अनकम्प्लीट है ये,
और ऊपर से एक जो ब्रॉडनेस कैटेगरी में आप ले सकते हो डिजाइनिंग को, वो एकदम स्लीक कर दी।
हम्म।
ठीक है, लोकल में भी ग्यारह बारह तेरह वही सब दे देती है।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहित और आज अपने पास में है creta, साथ में जुड़े हैं अभिषेक भाई, अभिषेक शर्मा, इनका भी यूट्यूब पे चैनल है पब्लिक गैराज के नाम से। आज हम इसका एक ओनरशिप रिव्यू करने वाले हैं फिर से। ये creta petrol में है, कितना माइलेज देती है, कैसा स्पेस है और सेगमेंट में आठ नौ गाड़ियां होने के बाद भी इन्होंने ये गाड़ी क्यों चुनी। इनके पास ऑलरेडी टाटा सफारी भी है और इनके घर में अभी इन्होंने ये गाड़ी ली है। कितने महीने हो गए आपको इसको लिए हुए?
हम्म, मैंने ली थी मई, जून जुलाई अगस्त, चार महीने हो गए,
मई, चार महीने। कितनी चला दी गाड़ी?
दो हज़ार किलोमीटर।
दो हज़ार किलोमीटर। तो अभिषेक भाई इसके बारे में सच बात हम करेंगे, कोई ऐसा नहीं है कि हम hyundai की साइड में बोलेंगे या फिर दूसरी गाड़ियों की बुराई करेंगे।
हम्म।
इसके नेगेटिव पॉजिटिव सब कुछ आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम बोनट के इसकी बात कर लेते हैं।
लुक्स की आ, भाई लुक्स की अगर मैं आपको बात बताऊं तो जो creta का फर्स्ट जनरेशन था पर्सनली तो मुझे बहुत पसंद था, लेकिन जो अभी दो साल पहले बता रहे थे कि जो ट्यूसॉन वाला लुक था आगे से creta का, वो लॉन्च होने होएगी, ऐसा कुछ हाइप क्रिएट हुई थी, मैं उसके लिए ज़्यादा फेवर में था।
हाँ। हम्म। हाँ,
बट ये लुक हुई तो मुझे इतना पसंद नहीं आई, बट चलाते चलाते एक आंखों को हैबिट बन जाती है, तो वो सीन।
फिर भी यही ले ली तुमने पसंद के ना आने के बाद भी,
अब टॉप सेलिंग में है और creta भाई अपना फिट एंड फिनिश के मामले में, फीचर्स के मामले में चलने में काफ़ी अच्छी है,
मतलब सेगमेंट किंग है इसलिए आपने इसको उठा लिया।
इसलिए उठा लिया।
हेडलाइट की अगर हम बात करें तो कैसा फोकस है हेडलाइट का?
डिसेंट है, ना ज़्यादा तगड़ा है ना ज़्यादा कम है, डिसेंट है।
अच्छा, इंजन की बात हम पहले कर लेते हैं क्योंकि आप लोग जिसका वेट कर रहे हो माइलेज, परफॉर्मेंस।
हाँ जी। हम्म।
और हाँ, एक बात मैं आपको बता देता हूँ, ये नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है 1.5 लीटर का, जो कि नॉन टर्बो आता है creta में। इसकी बात हम कर रहे हैं। इंजन में पावर कैसी है?
भाई पावर तो नहीं है गाड़ी के अंदर। S X I V T optional लिया था। अगर कोई भी साढ़े इक्कीस लाख खर्च कर रहा है तो भाई अपना एक लाख ऊपर लेके टर्बो ले लो।
इसके लिए आपने साढ़े इक्कीस लाख रुपए दिए।
साढ़े इक्कीस लाख रुपए दिए हैं इसको। अगर यहाँ तक खर्च कर रहे हो पैसा अपना इस गाड़ी के ऊपर तो टर्बो ले लो।
हम्म।
क्यों? क्योंकि उसमें आपको स्पेसिफिकेशन तगड़े मिल जाते हैं।
फीचर भले ही दो चार कम मिल जाएं।
दो चार कम क्या, इसमें फीचर्स आ रहे हैं, ठीक है, उसमें आपको टर्बो इंजन मिल जाता है, बाकी एडास वगैरह सब है, बट इंजन के अंदर वो मुझे दम नहीं मिलता एस एक्स इसमें आई के अंदर।
अच्छा। अच्छा, मतलब ये नॉन टर्बो का टॉप एंड वेरिएंट है, टॉप एंड वेरिएंट है।
हाँ, नॉन टर्बो का टॉप एंड वेरिएंट है, इसमें सब फीचर आपको फुल लोडेड फीचर गाड़ी देखने को मिल जाएगी।
चलो अब यहाँ पे एकदम करेक्ट बात बता दो कि ये कार माइलेज कितना देती है सिटी में, पहले बताओ।
बारह से पंद्रह के बीच।
बारह से पंद्रह।
हाईवे पे अस्सी की स्पीड में चलोगे तो उन्नीस भी पहुंच जाएगा, बट अस्सी की स्पीड में कौन चलता है, तो हाईवे पे वो मान लो सत्रह अठारह, खींच खींच के उन्नीस,
मतलब सिटी में देखा जाए तो ट्वेल्व टू फिफ्टीन और सेवनटीन टू नाइनटीन हाईवे पे।
हाँ तीन हाईवे पे। हाँ जी,
और इंजन की वाइब्रेशंस, hyundai के इंजन काफ़ी साइलेंट है, फोर सिलेंडर इंजन है, उसके हिसाब से कैसा है?
हम्म, हाँ हाँ, उसमें नो डाउट स्टार्टिंग से ही hyundai परफॉर्मेंस जो देता है अपने इंजन्स को लेके, वो भी पेट्रोल के अंदर रिफाइनमेंट बहुत अच्छी है इंजन्स के अंदर, तो एनवीएच लेवल से बहुत अच्छे हैं, वाइब्रेशन वगैरह कुछ इस गाड़ी के अंदर देखने को नहीं मिलती।
हम्म। आपके पास में कौन कौन सी गाड़ियाँ थी इससे पहले?
भाई लेते रहते हैं, रीसेल करते रहते हैं, लेते रहते हैं, तो ऐसे तो बहुत सारी हैं, बट अभी करंटली टाटा सफारी है, एक छोटी गाड़ी है आपकी रेडिगो, तीसरी है ये है
हम्म। हम्म। तीसरी ये है। और ये गाड़ी भी आपने पेट्रोल में ली, सफारी आपकी डीजल में है,
डीजल, वो उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं है ना, डीजल में ही आती है वो।
तो सफारी के बाद ये कैसी लगती है आपको?
आ, ऐसा लगता है कि हाथी से चींटी पे आ गए, चींटी पे आ गए, क्योंकि ये चौड़ी बहुत है गाड़ी एक तो, जैसे आप इसको चलाओगे बच्चे लगेगी उसके सामने, अंदर से स्पेस बहुत है उस गाड़ी प्रॉपर, वो तो अलग ही सेगमेंट है, क्रॉस ओवर सेवन सीटर गाड़ी है, ये फाइव सीटर गाड़ी है, तो वो तो कंपैरिजन इसका है ही नहीं कुछ उसके साथ।
हाथी से चींटी पे आ गए। अच्छा। हम्म। नहीं, अगर किसी को मान के चलो बीस, आपने साढ़े इक्कीस लाख रुपए खर्च किया इसके लिए, साढ़े इक्कीस लाख में सफारी भी आ सकती है,
हम्म। आ सकती है बट बट फीचर नहीं मिलेंगे, और उसका यार बेस मॉडल लेने में अगर आपको सिर्फ साइज और लुक चाहिए तो तभी जाओ उसके ऊपर, नहीं तो उसके ऊपर मिनिमम प्योर प्लस एस जाके एडिशन जो मैंने लिया है उस लेवल तक आप लो, जब भी गाड़ी के अंदर मजा आएगा।
फीचर नहीं मिलेंगे। हाँ। ब्रेकिंग कैसी है गाड़ी की? क्योंकि दो चीज़ें creta, मतलब सेफ्टी की बात अगर हम करें तो पहले ब्रेकिंग मुझे बताओ कैसी आपको लगी, इमरजेंसी का भी यूज़ किया है ब्रेक?
इमरजेंसी ब्रेक यूज करा है भाई। सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि इसमें एडास लेवल टू के सारे फीचर्स हैं।
ठीक है,
इमरजेंसी ब्रेक आपका सिटी में बिल्कुल नहीं है <clears throat> क्योंकि जैसे मेरे फादर चलाते हैं तो एडास जैसे हम सबको पता है भाई बीस तीस दिन की एज है तो सबको आदत है, लेकिन पापा को इतनी प्रैक्टिस नहीं है, कब ये सेंस कर लेगा लेन असिस्ट, कब ऑटोमेटिक वो स्टार्ट हो जाएगा आपका लेन कीप असिस्ट वाला फीचर, कहीं एकदम पीछे से या आगे से कोई इसने एकदम सेंस कर लिया, एकदम ब्रेक ऐसे अप्लाई करेगी, पीछे वाले को थोड़ा डिस्टेंस बनाने की जरूरत है,
ओके। हम्म हम्म। हाँ, पीछे से ट्रक आ रहा है, कहानी खत्म।
कहानी खत्म। तो इसलिए सिटीज में तो एडास हमेशा बंद करके चलो, बेसिकली वो बस फीचर हाईवे के लिए है, लॉन्ग ट्रिप अगर आप कवर कर रहे हो तो। मुझे एक एडास का फीचर नेगेटिव बोलो या इसे पॉजिटिव कह लो, सिटीज में कभी मत चलाओ मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से।
जैसे बहुत लोगों से मैंने सुना है कि ये गाड़ी में अब की बार फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग आ सकती है, तो लगता है आ सकती है?
अच्छा, हम्म, नहीं भाई ऐसा तो कुछ नहीं लगता, वही creta वाले प्लेटफॉर्म पे फील होती है, लेकिन हाँ थोड़ा सा डोर वगैरह बिल्ड अगर थोड़ी सी कंपैरिजन करा जाए पुरानी creta से, थोड़ा बिल्ड लगती है उससे हैवी।
नहीं, जैसे वरना hyundai की वरना में फाइव स्टार आया और hyundai की गाड़ी को फाइव स्टार मिलना, मतलब अभी भी लोग उसको लोकल फाइव स्टार मानते हैं ओरिजिनल के बजाय।
हम्म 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 लोकल फाइव स्टार अगर आया आया आया, हाँ हाँ, तो ऐसा तो मुझे कुछ फील नहीं हुआ कि बिल्ड बहुत सॉलिड है, ठीक है, बट कह सकते हैं सुनने में तो अब जो मेरे आया हाई स्ट्रेंथ सील यूज करी हुई है, अब मुझे नहीं पता भाई क्योंकि क्रैश टेस्ट का भी रिस्पॉन्स आया नहीं है, थ्री स्टार रेटेड है creta हमारी, तो मुझे तो इतनी बिल्ड ऐसी नहीं लगी कि फाइव स्टार वाली ये फील मतलब इन फ्यूचर हमें देगी।
टाटा में आया तो आया, यहाँ आया तो मतलब कंफर्म नहीं है। हम्म। ओके,
तो
तो फ्रंट लुक तो इसका मुझे भी काफ़ी शानदार लग रहा है।
हम्म
और रियर से नहीं लगता गाड़ी कैसी बना दी है,
स्लीक कर दी, जो गाड़ी का पीछे से एक बढ़िया लुक आता है ना कि रोड प्रेजेंस जो चलती है, तो पीछे से ऐसा लगता है कि यार गाड़ी कहीं ना कहीं अनकम्प्लीट है, और ऊपर से एक जो ब्रॉडनेस कैटेगरी में आप ले सकते हो डिजाइनिंग को, वो एकदम स्लीक कर दिया कि पतला दुबला सा एकदम creta creta नहीं रही टाइप्स।
अनकम्प्लीट है ये। हम्म ओके,
हाँ, तो ऐसा ऐसा फील होता है ऐसे।
स्पेस कैसा है, मतलब पांच लोग बैठ के बराबर जा सकते हैं, बूट स्पेस कैसा है वो बताओ थोड़ा स्पेस के बारे में।
बूट स्पेस भी अच्छा है आपका, अंदर के गाड़ी भी स्पेशियस है, और सिक्स फीट मेरी हाइट है, कोई दिक्कत नहीं आई, और कंफर्ट भी है गाड़ी, कंफर्ट भी है।
कंफर्ट भी है। सर्विस तो अभी हुई नहीं होगी इसकी।
सर्विस अभी नहीं हुई, वही सिंपल आपकी एक हज़ार पे वॉशिंग वॉशिंग हुई है नॉर्मल, और तो कुछ नहीं हुआ।
चलो बाकी बातें हम करेंगे फीचर इंटीरियर से जुड़ी हुई।
हाँ।
अभी ये बताओ इस गाड़ी में आपको क्या चीज़ें पसंद नहीं आई खरीदने के बाद?
हम्म, सबसे पहले तो भाई आपका वही क्या बोलते हैं जो इसका आईवीटी है, इंजन स्पेसिफिकेशंस बिल्कुल पसंद नहीं है, ऑटोमेटिक है, और कहा तो ये गया था कि बहुत अच्छा एवरेज है, बट जिस हिसाब से एवरेज ये दे रही है सिटीज़ में, तो मुझे नहीं लगता कि उस नेक्स्ट लेवल का एवरेज देखने को मिलता है।
हम्म अच्छा, ये आपकी ऑटोमेटिक है। हम्म हम्म
क्योंकि creta जब फर्स्ट जनरेशन थी, मैंने 2018 में चलाई थी, डीजल वेरिएंट था, और क्या ज़बरदस्त उसका माइलेज था, पिकअप से लेके हर चीज़। बट इसमें पिकअप तो नहीं फील करोगे आप, आपको बिल्कुल ऐसा फील हो गया साढ़े इक्कीस लाख में मैंने ये चीज़ ली है।
मतलब वही है कि अगर आपको माइलेज चाहिए तो आप डीजल के साथ जा सकते हैं, और अत्यंत पावर चाहिए तो फिर टर्बो के साथ जा सकते हैं 160 पीएस।
हम्म, हम्म।
और अगर आपको एक ऐसी नॉर्मल कार चाहिए तो फिर आप ये नॉन टर्बो इंजन ले सकते
ये और नॉ टर्बो में भी ले रहे हो तो टर्बो में भी यार इतना डिफरेंस नहीं है आपके माइलेज में।
हैं। अच्छा।
जो क्लेम कर रहे हैं जिन्होंने लिया है वो भी कहते हैं भाई सत्रह उन्नीस दे देती है हाईवे पे, ठीक है, लोकल में भी ग्यारह बारह तेरह वही सब दे देती है। तो डिपेंड करता है तो आपके ड्राइविंग बिहेवियर पर कैसा है।
हम्म हम्म।
बाकी मुझे ऐसा लगता है कि है तो टॉप सेलिंग है वेरिएंट, बट अगर कोई यहाँ तक आया तो टर्बो पे जाना भाई मेरे।
अच्छा एक बात बताओ, जैसे अभी मैं आपसे पूछूं कि अगर आपको अब गाड़ी खरीदनी पड़े तो अभी नौ गाड़ियां सेगमेंट में हैं, एलिवेट और आपकी Kushaq, Taigun,
हम्म, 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 हम्म। elevate है, Taigun है, ग्रैंड विटारा है, M G S है।
M G Astor, Hyryder, और मतलब नौ गाड़ियाँ कार्बो को मिला के सारी।
हाँ हाँ।
तो अब कौन सी गाड़ी लेना चाहोगे आप? मैं काउंट करा देता हूँ।
हम्म
Elevate, Astor, Hyryder, Grand Vitara, Creta, Seltos, Tata Curvv, Volkswagen Taigun और कुशाक।
हम्म हम्म हम्म। अगर आप बात करते हो कि सिर्फ रिलायबिलिटी पे जाएं और मेंटेनेंस फ्री रहें तो ग्रैंड विटारा, अगर प्रीमियमनेस पे जाएंगे तो फॉक्सवैगन टाइगून।
हम्म, हम्म। इस पे आप लौट के नहीं जाएंगे।
इस पे लॉट के वाली ऐसी बात नहीं है। अब आपने मुझसे ऑप्शन पूछा है, देखो एक हम्म हाँ, मैं तो ये कहूंगा कि 21 लाख खर्च कर रहे हो तो यही ले लो, बट इसका टर्बो वेरिएंट ले लो।
21 लाख रुपए खर्च किए ना, उस हिसाब से बताओ, क्योंकि आपकी वीडियो देखने के बाद जो ऑडियंस है वो डिसीजन ले सकती है।
इंजन से नाराज़ है, गाड़ी बढ़िया है।
गाड़ी बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, फीचर्स जो इंटीरियर है इस कार का अपने सेगमेंट में सच में सबसे प्रीमियम है, ठीक है।
हाँ। हम्म हम्म, हाँ हाँ हाँ।
अब तो कर्व का भी आ गया, तो उसके फीचर कैसे हैं, वर्किंग कंडीशन में है या फिर हैंगिंग प्रॉब्लम तो कुछ ऐसा नहीं है?
हम्म। इसके अंदर भाई hyundai की अगर बात होती है ना तो उसमें ये क्वेश्चन तो कहीं अराइज ही नहीं होता कि वर्किंग की कोई दिक्कत है।
हम्म। हाँ।
फिट एंड फिनिश से लेके सब चीज़ें आपको बहुत ज़बरदस्त गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाती हैं।
हम्म।
जैसे गाड़ी में आप और गाड़ियों में देखोगे, टाटा की गाड़ियों में खासतौर से fit and finish, technical issues कुछ भी नहीं है। जैसी कुछ भी आपको फीचर यूज करना है ऑन द सेम ऐसा बिहेव करेगी कि हाँ मिली सेकेंड में आपको रिजल्ट मिलेगा उसका।
हम्म। अं, अंदर बैठ के सफारी में ज़्यादा फील आता है कि इसमें?
लैगिंग कहीं भी नहीं है किसी चीज़। आता तो सफारी में है भाई, ठीक है, बट अगर लग्जरीज की फील करो कि कुछ इरिटेशन ना हो, सब टेक्निकल चीज़ें आपको बढ़िया देखने को मिले, तो ये गाड़ी है hyundai। बाकी
मतलब अगर आपको जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट है ना वो इसमें मिल रही है, फुलफिल कर रही है उस चीज़ को।
हाँ फुलफिल कर रही है सब सब फीचर्स ऑल सभी चीज़ें मिल जाती हैं इसके अंदर।
बीस लाख में मर्सिडीज वाला फील आपको मिल जा रहा है।
मर्सिडीज वाला फील फीचर फीचर में मिल जाता है।
इंटीरियर तो है ही ना। हाँ,
अगर आपने इसके फीचर एक्सप्लोर कर लिया तो आपको कहीं ऐसा नहीं लगेगा पचास लाख की गाड़ी में कि वो फीचर अरे भाई ये क्या नई चीज़ है, ऐसा कुछ एक्सपेक्ट नहीं लगेगा किसी में।
तो आप तो वैसे भी पहले hyundai यूज़र हो, अल्कजार रखी हुई है, तो पहले वाली गाड़ी में इसमें अंतर लगा?
हम्म हम्म अल्काजार और इसमें, अल्काजार में और इसमें आप क्या मतलब समझा नहीं है।
हम्म। पहले आपने अल्कजार रखी है, वो आपने यूज की, वो पेट्रोल में थी डीजल में?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। डीजल, डीजल में भी है
अच्छा, वो डीजल में थी, फिर तो गाड़ी तो वैसी ही है।
भाई। देखो अगर आप अल्काजार से कंपेयर करोगे तो अल्काजार को स्ट्रेच कर दिया लेंथ में, बट वो क्या है कि आपका कहने को है थर्ड रो काफ़ी उसमें बस पाँच पाँच से भी जितनी कम हाइट है वही बैठ सकते हैं, creta ही है, बस उसको लंबा कर दिया, लुक चेंज कर दी और इससे ज़्यादा फीचर और लग्जरियस कर दिया।
हम्म। हम्म। creta ही है वो। और अगर कोई बंदा बीस बाईस लाख रुपए में ऑटोमेटिक जाता लेता है और ये नॉन टर्बो के साथ जाता है, तो क्या उसको जाना चाहिए
बाकी और हम्म हम्म मेरे हिसाब से तो नहीं जाना चाहिए आईवीटी के साथ नहीं, डीसीटी के साथ जाओ, बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा फील हो गया साढ़े इक्कीस लाख पानी में गया चलाने के बाद।
आईवीटी ट्रांसमिशन के साथ? जाना चाहिए। और इस गाड़ी का जो बोस का ऑडियो सिस्टम आता है इसमें, क्या सच में है लायक या बहुत बढ़िया है?
हाँ बहुत बढ़िया है, ऑडियो क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है, फुल भी वॉल्यूम करोगे ना बास और आपका ट्रिबल कहीं नहीं फटता, सब चीज़ एकदम टॉप नॉच म्यूजिक से।
हम्म। हाई स्पीड पे ड्राइव करते समय कैसा कॉन्फिडेंस आता है?
गाड़ी के अंदर सस्पेंशन अच्छे हैं, स्टेबिलिटी भी है, बट यार वही है कि गाड़ी के अंदर ना कहीं अगर आप ओवरटेक कहीं करते हो तो मुझे वो पावर फील नहीं होती, क्योंकि सफारी जब चलाता हूँ तो उसकी बहुत तगड़ी पावर है, तो इसमें जब करता हूँ तो ऐसे लगता है कि जैसे बस गाड़ी को इंजन धक्का मार रहा है, चल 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 वैसा टाइप।
ओके। हम्म। हम्म। चींटी पहाड़ पे चढ़ रही है। ओके,
हाँ तो टर्बो ही वेरिएंट लेना, बाकी मत लेना इसका, इतने पैसे अगर खर्च कर रहे हो तो।
बाकी लेना सही नहीं। सबसे पॉजिटिव क्या लगा आपको इस गाड़ी में, जो सबसे अच्छा लगा कि मतलब दीवाने हो गए आप इस कार के?
आ, जितने भी फीचर्स हैं जैसे ही आप उनको यूज़ करोगे सब टॉप नॉच है।
हम्म।
चाहे आप क्लस्टर का ले लो, एडास ले लो, अपने चैनल पे मैंने वीडियो डाली है, जैसे ये एडास वर्क करती है तो मैंने एमजी में देखा, कहीं देखो इतने प्रॉपर वर्क नहीं करते जितना hyundai अपने एडास को।
हम्म हम्म। हम्म। नहीं, ये मामला मैंने देखा है, जो फीचर जिस तरीके से वर्क किया और हुंडई के करते हैं ना, वो दूसरी गाड़ी उस टाइम पे उतनी खरी नहीं उतर पाती।
हाँ। हाँ। हम्म ये बात है।
और अगर आपको creta के बारे में डिटेल में जानना है, जैसे कि इसका ड्राइव रिव्यू या फिर एडास वाले फीचर एक्सप्लेन किए हैं, तो पब्लिक गैराज चैनल पे आप जाके विजिट कर सकते हैं और इस गाड़ी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान सकते हैं।
हम्म हम्म
creta का एक ओनरशिप रिव्यू लेने का यही मतलब था मेरा कि ताकि जान सके इसका जो नॉन टर्बो इंजन है वो माइलेज कैसा देता है, कैसा परफॉर्मेंस है, और जो इसका ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है वो जैसा कि अभिषेक भाई ने आपको बताया कि किसी काम का नहीं है। आप फील करो इस चीज़ को कि आप पांच लोग गाड़ी में हैं, आपकी फैमिली, ट्रक बाजू में चल रहा है, आपको ओवरटेक करना है, आपने जैसी गाड़ी को पुल किया और गाड़ी ओवरटेक नहीं कर पाई उस टाइम पे, तो एक छोटी सी गलती बड़ा हादसा भी बन सकता है। और बाकी चलाने का तरीका भी डिपेंड करता है, हो सकता है इनका चलाने का तरीका अलग हो इसलिए माइलेज इनको कम मिलता हो, आप गाड़ी को बहुत धीरे ही चलाते हो, तो सबका ड्राइविंग का जो तरीका है वो अलग है। देखिए वैसे तो इस गाड़ी के बारे में ज़्यादातर फीचर भी आपको पता होंगे, गाड़ी ट्रेंडिंग में है, अच्छी कार है, लेकिन माइलेज और इंजन के बारे में ज़रूरी था जानना। तो यही मेरा वीडियो था, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और अगर अभी मुझसे कुछ छूट गया हो तो आप मुझे कमेंट करके भी बोल सकते हैं, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं आपके लिए कवर कर दूँ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, लव you दोस्तों। ठीक है अभिषेक भाई।
Thank you भाई, मिलते।